प्रत्येक व्यक्ति को 40 लीटर पानी का कानून का प्रावधान बनने के बाद भी आज भी साहू कॉलोनी वार्ड नंबर 18 बटियागढ़ में रहने वाली वंदना और कमला इस 2 साल से कोशिश करने के बाद भी आज भी पानी की समस्या से पीड़ित हैं। 2 सालों में इन्होंने बहुत कोशिश की। वंदना और कमला ही नहीं, इस समुदाय में लगभग 500 लोग ऐसे हैं जो पानी की समस्या से पीड़ित हैं और 6 ऐसे व्यक्तिगत घरों में बोर हैं जिनसे वो पैसा दे के पानी खरीद रहे हैं। यहाँ पानी की क्या समस्या है?
यहाँ पानी की बहुत ज़्यादा समस्या है। पानी नहीं है तो कलारी के नल से लाओ।
और अभी ये पाइप कहाँ से लिया है आप लोगों ने?
संजू पटवा के तैसे।
तो वहाँ कैसा मिलता है पानी?
300 रुपया महीना।
तो ये कब से भर रहे हैं आप?
सालक होगा।
और इसके पहले कहाँ से भरते थे?
कलारी के नल से, जहाँ मिल जाए जहाँ से।
400-500 घरों की बस्ती है तो पानी की समस्या है।
और यहाँ पीने के पानी की कोई सुविधा नहीं है?
कलारी के नल लगो बस एक, वो तो भगत जात भरवे।
और जो यहाँ के व्यक्तिगत बोर हैं घर के, वो लोग भरने देते हैं आप लोगों को?
कभी कभार मिल जाता है, कभी कभार नहीं मिलता।
यहाँ 5 तारीख को गाड़ी आने वाली थी, क्या हुआ उसका?
वो गाड़ी वाले आए तो देख गए, भाग गए।
2 बार मंजूरी मिलने के बाद भी व्यक्तियों को इसका लाभ नहीं मिला, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है कि जो कानून है इन्हें उसका लाभ मिले और पानी प्राप्त हो। इसके लिए जो ब्लॉक बटियागढ़ के अधिकारी जी हैं वो हैं श्रीमान शशि भूषण जी, जो ब्लॉक बटियागढ़ हटा से वो अधिकारी हैं, जिनका फ़ोन नंबर है 9098 66 52 62। देखने वाले सभी श्रोताओं से मेरी अपील है कि हमारी कोशिश के साथ आपकी कोशिश भी बहुत महत्वपूर्ण है। कृपया अधिकारी को फ़ोन करें और बदलाव की कोशिश करें। मैं आरती वाल्मीकि, ग्राम बटियागढ़, जिला दमोह, Madhya Pradesh से IndiaUnheard के लिए।